कि शाथियों नमस्कार मैं केके मिश्णा कौसल यूटूब चनल पर आपको सवागत करता हूं अन्यनन करता हूं बंदन करता हूं साथी निवेदन करता हूं कि चैनल केके मिश्णा कौसल को सब्सक्राइब और रहें मित्रों आज मैं आप सबके समक्ष एक दुखत वीडियो आप सबके सामने ला रहा हूं कि कल 26 मार्च 2024 था पूरे दिन मैं इतना दुखी रहा कि मेरा कई बार ध्यान आया लेकिन वीडियो बनाने का मन नहीं करा लेकिन आज मेरा मन नहीं मान रहा है कि मैं ये वीडियो अवस् आप सबके बेख्ष में बीच में लाओं जिस पर मैं बताना चाहूंगा कि मेरी पूजनीय माता जी जिन्ने मुझे जन्म दिया मुझे बाला बड़ा किया तयार किया पढ़ाया लिखाया सीख्षा दिख्षा कराई और मेरी साधी आधी सम्मन सब संसकार किये और आज उनके आश्रवाद से हम फल फोल रहे हैं लेकिन 26 मार्च 2022 को वो हम सब को छोड़ करके स्वर्ग सिधार गई थी तो 26 मार्च 2024 को उनकी दोती पून तिथी ती जिस पर मैं अपनी सद्धा सुमन अर्पित करता हूं और माता जी के स्त्री चरणों में नमन करता हूं और चाहता हूं कि वो मुझे मेरे परिवार को आसिरवाद बनाये रखें आप सब के बीच में ये वीडियो लाने का सिर्फ उद्धेश ये है कि साथियो वो बहुत ही भाग साली है बहुत ही उनका स्वभाग है जिनके अभी भी माता और पिता स्वस्थ हैं ये मेरा दुर्भाग है कि हमारे पिता जी और माता जी दोनों ही अब इस दुनिया में नहीं है दोनों लोगों की चाया हमारे उपर से उठ चुकी है मुझे रह रहकर याद आता है दुखी मन से मेरा मन इतना जादा कभी-कभी बेचैन हो जाता है जिसका ब्रडन हम सब्द में नहीं कर सकते मित्रों पिता जी नवंबर 2019 में नहीं रहे थे दो तारीक को और इसके थोड़े हैं दिनों वात थोड़े वर्सों वात 2022 में माता जी भी हम सब को छोड़कर के स्वर्ग सिधार गई बिना कुछ कहे बिना कुछ बोले बिना कुछ बताया ये भी दुरभाग था कि रात में वो सोई और सुबह वो जगी ही नहीं ना कोई बात की ना कुछ बताया और ना कुछ कहा बहुत ही अफसोस होता है जब वो दिन वो समय याद करते हैं जिस दिन माता जी ने हम सब को छ चोड़ दिया था आज मेरा में इतना दुखी है कि मैं आप से सब्दों से बया नहीं कर सकता आप सबसे मेरी अपेल है कि आप मेरी माता जी को सद्धान्जली अर्पित करें और उनको उनके स्थी चल्णों में नमन करें और हमारे उपर भी आप अपना आसिलवाद और सहयोग को बनाए रखे मैं अपने समस्थ सम्मानित सब्सक्राइबर्स को मित्रों को इस नहीं जनों को लिस्तदारों को सम्मानित सुप्चिंदकों को यह निविदन करता हूं कि आप माता जी के से चल्णों में सद्धा सुमन अवस्थ अर्पित करें और इस वीडियो को सुरू से आकिसी तक देखें लाइक करें कमेंट करें सेयर करें और साथ में KK-Mirshaa Kaushal को आसरिवात पतान करें माताजी की दूसरी पून्ठ तिथि पर सद्धासवन अर्पित करता हूँ पोस पाझली अर्पित करता हूँ और माताजी से निवेधन करता हूँ कि वो हम सब को हमारे पूरे परिवार को आज भी हम सब के बीच न रहते हुए भी हमें अपना आसिरवाद अपना वरद हस्त बनाए रखें ताकि हमारा जीवन उनके सहरे उनके नाम से जीवनत रहे चलता रहे और उनके पद्चिन्नों पर चलने का हम प्रयास करें माता जी आप से मेरा निवेदन है कि आप जिस तरह मुझे अपने रहने के समय हमें आसिरवाद और प्यार देती रहें आज भी मुझे बीच बीच में अपना आसिरवाद और प्यार अवस्त देते रहें ऐसा मेरा आप से करवद निवेदन है मैं पुना चरण बंदन करते हुए आपसे माफी चाहता हूँ कि कल की बज़ाय मैं आज वीडियो दे पा रहा हूँ याद आपकी हमेशा आती रहेगी आज भी आ रही है और ये पूरे जीवन याद आएगी जब तक ये जीवन है मैं समझता हूँ मेरे भी किसी भी साथी को मा का साया ना जाए भगवान उनको पूरी उमर दे और लंबे समयता को सब के साथ माता जी सभी की माता लोग रहें बहुत बहुत धन्वाद बहुत आभार ज़्यादा कुछ सब्द कहने के लिए मेरे पास नहीं है हम बहुत कुछ कहने और बोलने और कहन बताने में असमर्थ है पूजनिया माता जी की दोती पूर्टिती पर सत सत नमन सत सत नमन बहुत बहुत धन्वाद बहुत बहुत आभार नमस्कार